Hello and welcome student, this is Shubhraj and I welcome you to our online classes here. We were discussing about the honeycomb lesson first three question. Okay, तो जो पिछला जो वीडियो थी हमारी उसमें हमने डिस्कस किया था, पार्ट का नाम था Three Questions, तीन प्रश्न थे। एक राजा होता है जिसके मन में क्या होते हैं, तीन प्रश्न उठते हैं और उन प्रश्नों के जवाब के लिए वो कहाँ जाता है, हर्मिट यानी संन्यासी के पास जाता है। और संन्यासी के पास जाने के बाद उसे बहुत सारा वहाँ पे काम करना पड़ता है और एक वॉन्डेड मैन मतलब जख्मी आदमी उसके पास आता है और उन दोनों में जो जख्मी आदमी होता है वो क्या होता है, उसका दुश्मन होता है। बाद में दोनों दोनों में क्या हो जाती है, संधि हो जाती है, सुलह हो जाती है। Okay, so now today we will start from here. Okay, so let's start. Leaving the wounded man, the king went out of the hut and looked around, uh, looked around for the hermit. देखो हुआ क्या कि अब राजा का काम पूरा हो गया वहाँ पे और अब क्या करना चाह रहा है, वहाँ से निकलना चाह रहा है, मतलब वहाँ हट जो है, झोपड़ी है, झोपड़ी से निकलना चाह रहा है। और वॉन्डेड मैन किसको छोड़कर, उस जख्मी आदमी को छोड़कर वहाँ से जब राजा क्या करता है, बाहर निकलता है, जाता है और चारों तरफ देखता है कि हर्मिट कहाँ है। Okay, so before going away he wished once more to get answer to his question. The hermit was on his knee sowing seed in the beds that had been dug the day before. अब देखो जैसे ही राजा वहाँ से जाने लगता है तो जब वो वहाँ से जाने जाना चाहता है तो उसे लगा कि क्यों ना मैं फिर से एक बार क्या करूँ, अपने जो मेरे जो प्रश्न है, मेरे जो तीन प्रश्न है, इस हर्मिट यानी इस संन्यासी से फिर से क्या करूँ, उन प्रश्नों का जवाब मांग लूँ। लेकिन जो हर्मिट था, हर्मिट ने बिल्कुल भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। वो अभी भी कैसे, the hermit was his knees sowing seed, मतलब वो क्या कर रहा था, जो जिन क्यारियाँ, जो क्यारियाँ एक दिन पहले क्या करी गई थी, खोदी गई थी, उनमें क्या कर रहा था, घुटनों के बल मतलब नीचे झुक के क्या कर रहा था, जो बीज है उसको बो रहा था। The king went up to the hermit and said, for the last time I beg you to answer my question wise man. The king went up मतलब राजा फिर से उस संन्यासी के पास जाता है और संन्यासी के पास जाने के बाद कहता है कि इस समय लास्ट बार आई बैग, मैं तुमसे क्या करता हूँ, हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि मेरे जो तीन क्वेश्चन है, मेरे जो तीन तीन प्रश्न है, तुम क्या करो, उन तीन प्रश्नों का उत्तर दे दो हे बुद्धिमान आदमी। Now you have already been answered, said the hermit, still bending down to the ground and looked up at the side as he stood before him. अब क्या होता है, फाइनली जो हर्मिट होता है, संन्यासी होता है, वो कुछ बोलता है और वो बोलता है कि you have already been answer, मतलब राजा तुम पहले ही अपने जो तीन प्रश्न थे उन प्रश्नों के उत्तर तुम्हें ऑलरेडी मिल चुका है। कैसे कैसे मिल चुका है? देखो, still bending down to the ground, मतलब वो ग्राउंड में ही क्या कर रहा था, अभी भी काम कर रहा था, मतलब मुड़ा हुआ था और उसी की तरफ क्या कर रहा था, देख रहा था। How have I been answer, what do you mean. अब राजा कहता है कि मैंने कैसे अपने तीनों प्रश्नों के उत्तर जान लिए, तुम्हारा क्या मतलब है। Do you not see, replied the hermit. Hermit जवाब देता कि क्या तुमने नहीं देखा। If you had not pitied my weakness yesterday and had not dug these beds for me, you would have gone away. यदि तुम्हें क्या ना आती, मेरी कमजोरी पर क्या ना आती, दया ना आती, तो तुम कल यहाँ से क्या क्या कर दिए होते, मतलब चल दिए, चले गए होते, और ना ही तुम क्या करते, इन बेड्स को क्या नहीं, इन जो क्यारियों को नहीं खोदते। Then that man would have attacked you, और क्या होता, जो आदमी आया था यहाँ पे वो तुम तुम्हें क्या कर लेता, तुम पर अटैक कर लेता। Okay, and you have wished you had stayed with me, और तभी जाके तुमने क्या किया, ऐसा फैसला किया कि मुझे क्या करना पड़ेगा, आज यहाँ रहना पड़ेगा। So the most important time was when you were digging the beds. सबसे इम्पोर्टेंट टाइम तुम्हारे लिए कौन सा था, जब तुम यहाँ पर क्यारियाँ खोद रहे थे। And I was the most important man and to do me good was your most important business. ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट टाइम कौन सा था तुम्हारा, जब तुम मेरे साथ क्या कर रहे थे, क्यारियाँ खोद रहे थे। सबसे इम्पोर्टेंट आदमी कौन था, मैं था। और सबसे अच्छा काम कौन सा था, सबसे जो इम्पोर्टेंट जो वर्क था वो कौन सा था, कि जो तुमने मेरे लिए क्या किया, अच्छा किया। Okay, afterward when the man run to us, the most important time was when you were caring for him. उसके बाद जब वो आदमी भागकर तुम्हारे पास आया तो सबसे महत्वपूर्ण टाइम उस समय था जब तुम उसकी क्या कर रहे थे, देखभाल कर रहे थे। Because if you had not dressed him wound he would have died without having made peace peace with you. यदि तुम क्या ना करते, उसकी जो घाव थे उसमें क्या करते, मरहम पट्टी नहीं लगाते, तो वो क्या होता, मर गया होता। वैसे कैसे, बिना तुम्हारे साथ संधि किए हुए या फिर बिना तुम्हारे साथ क्या किए हुए, पीस किए हुए। Okay, so he was the most important man, और वो क्या था, सबसे महत्वपूर्ण आदमी था। And what you did for him, जो तुमने उसके लिए किया वो तुम्हारे लिए क्या था, सबसे अच्छा काम था। ओके, रिमेंबर देन, एक चीज़ ध्यान रखो, there is only one time that is important and that is now. देखो रिमेंबर देन, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो, एक ऐसा समय, there is only one time, important time कौन सा है, अभी, यानी वर्तमान। हमारे लिए क्या होता है, किसी भी टाइम की बात करें तो सिर्फ कौन सा, वर्तमान की बात की जा रही है। It is the most important time because it is the only time we have any power to act. Okay, देखो उसमें इसका जो मीनिंग है वो क्या है कि हर्मिट क्या कहता है, राजा के लिए कहता है कि राजा का प्रश्न था कि मेरे लिए सबसे अच्छा समय कौन सा है। ओके, तो राजा के लिए ही नहीं, हम सब के लिए सबसे जो अच्छा समय होता है, इम्पोर्टेंट समय होता है, वो कौन सा होता है? नाउ, यानी अभी, वर्तमान। ओके, ना तो पास्ट को देख के कभी क्या करना चाहिए, परेशान होना चाहिए, ओके, और ना ही भविष्य के लेके लेके क्या होना चाहिए, चिंतित होना चाहिए। ओके, क्योंकि हमारे पास क्या होती है, time we have any power to act, मतलब अभी हमारे पास क्या होती है, पावर होती है, यानी क्या होती है, पावर होती है, या फिर इस समय वर्तमान को हम क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, लेकिन ना तो पास्ट को बदला जा सकता है और ना ही फ्यूचर में कुछ किया जा सकता है। Okay, the most necessary person is the person you are with at the particular moment, for no one know what will happen in the future and whether we will meet anyone else. एक बात फिर से इम्पोर्टेंट बोल दी उसने कि हे राजा, कि सबसे नेसेसरी, ओके, ज़रूरी आदमी तुम्हारे लिए कौन है, कि जब तुम किसी पर्सन के साथ क्या हो, एक पर्टिकुलर मोमेंट में हो, जब भी तुम्हारे साथ कोई है, मतलब वो आदमी क्या है तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कोई नहीं जानता है कि भविष्य में हम मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। The most important business is to do that's person good because we were sent into the world for that purpose alone. Okay, मतलब हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण काम वही है कि किसी का भी क्या करना, किसी भी पर्सन के लिए गुड, मतलब किसी की भी क्या करना, भलाई करना, क्योंकि हम जानते हैं कि हमें इस वर्ल्ड में, इन संसार में क्या है, किसी न किसी पर्पस के लिए भेजा गया, किसी न किसी काम के लिए भेजा गया है। लियो टॉल्स्टॉय। ओके, तो student we have come, so student what you have to do from this lesson, lesson हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो इसकी जो क्वेश्चन आंसर्स हैं और जो वर्ड मीनिंग है, I have already given you the word meaning, do it in your notebook. Notebook में आपने वो वर्ड मीनिंग सारी कर ली होंगी। अब आपने नोटबुक में क्या क्या करना है, तो एक तो कंप्रीहेंशन चेक, इसे भी आप क्या करेंगे, नोटबुक में करेंगे। ओके, द कंप्रीहेंशन चेक यहाँ से first, second, third, fourth, fifth. Okay, and now answer the following question. Okay, answer the following question 1 2, question number 5, question number 6, question number 7, question number 8। Okay, comprehension check and till question number 8 आप क्या करेंगे, अपनी नोटबुक में करेंगे। Okay, so if you find any difficulties while you, you will do the question answer and the comprehension check, so you can ask me freely. Okay, so thanks for watching video, take care and goodbye.